हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं पवन और आप देख रहे हैं pawan infotech चैनल।
दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे Edius सॉफ्टवेयर के अंतर्गत Video Mixing करते समय या Video Mixing करने या Video Editing करने के लिए उसमें किसी भी प्रकार की फाइल को जो कि एडिट करना है या जिस पर मिक्सिंग करनी है उसे कैसे इंपोर्ट करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले उस सॉफ्टवेयर या Edius प्रोग्राम के सॉफ्टवेयर आइकन को डबल क्लिक करके ओपन कर लेना है। तो अभी आप हमारे डेस्कटॉप स्क्रीन पर देख रहे हैं Edius 7 का यह रिलेटेड सॉफ्टवेयर आइकन है। तो इस पर राइट क्लिक करके ओपन को क्लिक करके सबसे पहले मैं इस सॉफ्टवेयर को ओपन कर लेता हूं। अभी देखिए यहाँ पर स्क्रीन एक नया आया गया है Edius का, इसमें ट्रायल वर्जन डिस्प्ले हो रहा है। दोस्तों आपका एक्टिवेट वर्जन हो या फिर ट्रायल वर्जन हो तो इसमें कोई इशू नहीं है। ये सिर्फ सॉफ्टवेयर जब ओपन करते हैं तभी डिस्प्ले होता है। ये दोनों सॉफ्टवेयर के लिए प्रक्रिया सेम होगी। बस ट्रायल में आपको स्टार्ट ट्रायल वर्जन को क्लिक कर देना है और जैसे आप इसे क्लिक करेंगे तो कितने दिन का ट्रायल है उसका मैसेज आ जाएगा। फिलहाल 26 दिन का अभी है तो मैंने ओके को क्लिक करा। यदि आपका एक्टिवेट वर्जन होगा तो डायरेक्ट कुछ इस तरह का स्क्रीन आपके डेस्कटॉप स्क्रीन पर डिस्प्ले होगा और थोड़ी ही देर में यह जो प्रोग्रेस बार दिख रहा है अंत तक चला जाएगा और ये सॉफ्टवेयर का जो प्रोजेक्ट लेआउट स्क्रीन होता है वह डिस्प्ले होने लगता है। जैसा कि अभी आप देख रहे हैं स्टार्ट प्रोजेक्ट नाम से एक विंडो आ गया है। इसके अंतर्गत सबसे पहले दोस्तों आपको एक नया प्रोजेक्ट तैयार करना होता है। नया प्रोजेक्ट तैयार करने के लिए न्यू प्रोजेक्ट बटन को क्लिक करते हैं। जैसे न्यू प्रोजेक्ट बटन को क्लिक करेंगे तो प्रोजेक्ट सेटिंग्स का एक विंडो खुलकर आ जाएगा। सबसे पहले उस प्रोजेक्ट का नाम यहाँ पर देंगे, तो मैं यहाँ पर फिलहाल नाम दे देता हूँ टेस्ट। टेस्ट के लिए हम इसका इस्तेमाल करने वाले हैं, तो हमने टेस्ट दिया। जस्ट इसके नीचे फोल्डर डिस्प्ले होता है कि इसका बैकअप कहाँ पे जाएगा। आप चाहें तो यह थ्री डॉट या इलेप्सस बटन को क्लिक करके आप अपने बैकअप फोल्डर को चेंज कर सकते हैं या मन चाहे स्थान पर रख सकते हैं। फिलहाल मैं पुराना वाला ही रखने वाला हूं। और जस्ट उसके नीचे एक और बटन मिलता है दोस्तों, create folder with project name. Means कि यह प्रोजेक्ट जहां पर स्टोर हो वहीं पर एक फोल्डर बन जाए और उसके अंदर यह स्टोर हो उसी के नाम से। उसके नीचे आते हैं तो प्रीसेट्स लिस्ट आता है, यानी कि सॉफ्टवेयर के अंतर्गत कार्य करने के लिए आपको पेज की साइज क्या लेना है तो यहाँ पर डिस्प्ले होता है। दोस्तों यह डिपेंड करता है सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते वक्त सेटिंग पर। तो फिलहाल मैं दोस्तों एच डी उन्नीस सौ बीस गुणे दस अस्सी पचास आई ये फ्रेम है, सोलह संबंधे नौ और आठ बीट पर है। इसे सेलेक्ट रखेंगे और ओके को क्लिक करेंगे। जैसे ओके को क्लिक करेंगे तो Edius का सॉफ्टवेयर डेस्कटॉप स्क्रीन पर ओपन होकर आ जाएगा। अब देखेंगे दोस्तों तो इसमें तीन भाग होते हैं। सबसे पहला भाग देखिए यहाँ पे प्लेयर वाला डिस्प्ले हो रहा है और यहाँ पर ये डेटा जो हम इंपोर्ट कराते हैं या इफेक्ट लगाते हैं वो डिस्प्ले होता है। जस्ट उसके नीचे एडिटिंग या टाइमलाइन विंडो होता है, जिसमें कि हम अपने प्रोग्राम के अंतर्गत लाए गए किसी भी प्रकार की फाइल को इस पर ड्रैग करके लाते हैं और उस पर एडिटिंग करते हैं। फिलहाल दोस्तों हमें यह सीखना है कि इसके अंतर्गत अपने फाइल को कैसे इंपोर्ट करें। तो ध्यान रहे दोस्तों, ये दूसरा वाला जो विंडो आप देख रहे हैं बीन विंडो, इसका होना अति आवश्यक है। हो सकता हो दोस्तों आपके कंप्यूटर में ये डिस्प्ले ही ना हो रहा हो, तो अपने कंप्यूटर के कीबोर्ड से बी की प्रेस करें। जैसे आप बी की प्रेस करेंगे तो या तो यह सेलेक्ट हो जाएगा या फिर यह हाइड हो जाएगा, या अगर जो हाइड होगा तो दोबारा आ जाएगा। जैसे देखिए अभी यहाँ पे ग्रीन दिख रहा है, जैसे मैं इसे क्लिक कर रहा हूँ तो देखिए यह ग्रीन में सेलेक्टेड हो गया, और जैसे मैं बी की प्रेस करूंगा तो बीन वाला जो फोल्डर है यह सेलेक्ट हो जाएगा। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, बी देखिए इस पर आ गया। दोबारा बी प्रेस करता हूँ तो देखिए यह हाइड हो गया। पुनः बी प्रेस करता हूं तो देखिए यह डिस्प्ले हो गया। अब दोस्तों ध्यान रहे कि बीन यहाँ पर डिस्प्ले होना चाहिए, ऐसा नहीं कि ये गायब हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है, एकदम डिस्प्ले होगा ही बीन। बाई मिस्टेक ऐसा नहीं हो रहा है तो व्यू को क्लिक करेंगे और इसके अंतर्गत जाएंगे तो देखिए यहाँ पे दूसरे नंबर पर डिस्प्ले हो रहा है बीन, इसे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से भी इसे हाइड और शो कर सकते हैं। फिलहाल दिख रहा है। तो अगर जो आप अपने फाइल को फोल्डर वाइज यहाँ पर इंपोर्ट कराना चाहते हैं तो ये जो फोल्डर दिख रहा है आपको, जस्ट इसके नीचे आपको राइट क्लिक करना है और न्यू फोल्डर को क्लिक करके मन चाहा नाम दे देना है, जैसे zero one zero two zero three आपकी इच्छा पर डिपेंड करता है। पुनः खाली जगह पे क्लिक करके न्यू फोल्डर को क्लिक करके आप इसके अंदर भी एक फोल्डर तैयार कर सकते हैं। यदि आप फोल्डर नहीं बनाना चाहते तो रूट को ही क्लिक रखें। तो देखिए ऑलरेडी पहले से ही एक सीक्वेंस इसमें बना रहता है, इससे कोई इशू नहीं है। अब ये जो प्रीव्यू विंडो आपको दिख रहा है, इसमें खाली जगह पे राइट क्लिक करना है और ऐड फाइल को क्लिक कर देना है। जैसे ऐड फाइल को क्लिक करेंगे तो एक ओपन का नया विंडो खुलकर आ जाएगा। अब दोस्तों आपको कौन सी फाइल इंपोर्ट करनी है, ये नेविगेशन टैब से नेविगेट कर लें, मीन्स अपने उस फाइल के लोकेशन तक चले जाएं जहां पर आपकी फाइल है। तो सबसे पहले मैं लाइब्रेरी से आपको दिखा देता हूं। कोई भी पिक्चर इंसर्ट करनी हो तो आप पिक्चर को सिलेक्ट रखिए, मल्टीपल पिक्चर सेलेक्ट रखना हो तो शिफ्ट की प्रेस करके रखिए, और यदि आपको एक एक करके सेलेक्ट करना है तो कंट्रोल की प्रेस करके रखिए। सेलेक्ट करने के बाद ओपन को क्लिक करिए, देखिए यह पिक्चर यहाँ पर आ चुका है। ऐसे ही दोस्तों अगर जो आपको एम पी थ्री वेव फाइल लेनी हो तो इसके खाली स्थान पर राइट क्लिक कीजिए, ऐड फाइल को क्लिक करिए और अपने मन चाहे लोकेशन पर जाइए। जैसे मैं ई ड्राइव में जा रहा हूँ और यहाँ से मैं कुछ वीडियो आपको इंपोर्ट करा के दिखाता हूँ। मैंने इसे डबल क्लिक करा, अब देखिए बहुत सी फाइलें यहाँ पे मौजूद हैं। मैं कुछ ही वीडियो को इंपोर्ट करा के दिखा रहा हूँ। यदि पूरी वीडियो लेनी होगी तो एक को क्लिक करके कंट्रोल ए करिएगा, सारा सेलेक्ट हो जाएगा। ओपन को क्लिक करिए, अब देखेंगे तो आपकी फाइल यहाँ पर इंपोर्ट होनी प्रारंभ हो जाएगी। साथ ही साथ देखिए यहाँ पे नाम भी डिस्प्ले हो रहा है कि कौन सी फाइल यहाँ पर इंपोर्ट हो रही है, और यह प्रोग्रेस बार के द्वारा भी बता रहा है कि कितनी देरी में आपकी फाइल पूरी यहाँ पर इंपोर्ट हो जाएगी। और साथ ही साथ यहाँ बता रहा है कि टोटल फाइल का कितना परसेंटेज यहाँ इंपोर्ट हो चुका है। यदि उतनी फाइल आपको चाहिए फिलहाल तो कैंसिल को क्लिक करिए, उतनी फाइल इसमें इंपोर्ट हो जाएगी, जैसा कि अभी आप देख रहे हैं। इसे पूरा देखना है तो यहाँ पे वर्टिकल स्क्रॉल बार है, क्लिक करिए और नीचे की तरफ स्क्रॉल करिए। देखिए आपकी सारी फाइल यहाँ पे इंपोर्ट हो चुकी है।
और भी फाइल आपको चाहिए, जैसे MP3 चाहिए या कुछ अनदर वीडियो दूसरे लोकेशन पे हो, तो खाली जगह पे यहाँ पुनः राइट क्लिक करिए। खाली जगह पे ध्यान रहे दोस्तों, खाली जगह पे आपको क्लिक करना है, नहीं तो किसी भी थंबनेल पर या वीडियो पर क्लिक करेंगे तो वो काम नहीं करेगा। तो उसके लिए दोस्तों वीडियो के जस्ट ऊपर थोड़ा सा और ये दूसरे वाले वीडियो के नाम के सेंटर में राइट क्लिक कीजिए, ऐड फाइल को क्लिक करिए, या अगर जो आपने इसे सेलेक्ट करके रखा है तो अपने कंप्यूटर के कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस ओ की प्रेस करिए। जैसे ऐसा करेंगे तो ओपन का विंडो खुलकर आ जाएगा। पुनः लाइब्रेरीज में जाते हैं दोस्तों, यहाँ से म्यूजिक को क्लिक करके सैंपल म्यूजिक से मैं एक म्यूजिक इंपोर्ट करा के आपको दिखाता हूँ। तो मैंने सेलेक्ट करा और ओपन को क्लिक करा, देखिए हमारी म्यूजिक यहाँ पर आ चुकी है। तो अभी देखा दोस्तों आपने कि बिन फोल्डर के अंतर्गत हमने नया फोल्डर बना के दिखाया और रूट के अंतर्गत हमने M P three files, dot M T S video file और पिक्चर फाइल को आपके सामने इंपोर्ट करा के दिखाया। इस प्रकार दोस्तों आज के वीडियो में हमने सीखा कि Edius सॉफ्टवेयर के अंतर्गत किसी भी प्रकार की फाइल को जिस पर कि हमको Video Mixing या एडिटिंग करना है उसे कैसे इंपोर्ट करते हैं। दोस्तों हम Edius पर स्टेप बाय स्टेप वीडियो तैयार करते हैं एक एक पॉइंट का। यदि आपको किसी भी प्रकार का वीडियो या कोई भी कमांड का वीडियो आपको देखना हो या समझना हो या कोई कमांड आपको नहीं समझ में आ रहा हो तो आप हमें आप हमें कमेंट सेक्शन के माध्यम से बताइए, हम उस पर वीडियो आपको बना कर देंगे। फिलहाल आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और यदि और अन्य लोगों को भी सिखाना चाहते हैं तो अपने दोस्तों में, ग्रुप में, फ्रेंड सर्कल में इसे शेयर भी करिएगा। मिलते हैं दोस्तों आपको new video new tips and trick के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।